यहाँ पर हम देखेंगे इस वीडियों के अंदर, नाचजी जर्मन्य में युबाओं की स्थिति जब नाच्ची वाद चल रहा था, एटलाइका सासम चल रहा था तो उस समय युबाओं की स्थिति क्या थी जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं इस चित्र में माचित्र में देखाया गया है यहुदी विरोधी विशों की पढ़ाई को दरसाता एक अक्षा का चित्र है यहुदी विरोधी यह विशे की पढ़ाई यहाँ पर हो रही है और यहाँ पर हम देखें कि युवाओं में इटलर की दिल्चस्पी जुन उनकी हद तक पहुंच चुकी थी उनका मानना था कि एक सक्तिसाली नाथसी समाज की इस्तापना के लिए बच्चों को नाथसी विचारदारा की गुट्टी बलाना बहुत जरूरी है इसके लिए इसकुल के वीतर और बार दोनों जगे बच्चों पर पूरा नियतर यहाँ पर आवशक था नाथसी बाद के दोरान इसकुल में क्या हो रहा है तमाम इसकुलों में सफाई और सुद्धी करण की मुहिम चलाई गई यहुदी वे राजनितिक रूप से एविश्विशनिया दिखाई देने वाले सिक्षकों को पहले नौकरी से अटाया गया और बाद में यहाँ पर मौत के घाट यहाँ पर उतार दिया गया बच्चों को अलग-अलग बठाया जाने लगा जर्मन और यहुदी बच्चे एक साथ ने तो वैट सकते थे और नहीं वहाँ पर खिल कूट सकते थे बाद में एवांचित बच्चों को यानि की यहुदियों जो जिप्शियों के बच्चे या बिकलांग बच्चों को स्कूल से निकाल दिया गया और चालीस के दसक में तो उन्हें भी यहाँ पर गैस चेंबरों में जोग दिया गया था अच्चे जर्मन बच्चों को नाच्ची सिक्षा प्रिक्रिया से गुजरना पड़ता था और यह विचारदारा प्रेसिक्षन की एक लंबी प्रिक्रिया थी इसकूले पारटफुष्तकों को नई सरह से लिखा गया नसल के बारे में यहां पर पिचारित नाथसी विचारों को सही ठराने के लिए नसलिविज्यान के नाम से एक नया विशा यहां पर पारट एक्रम में सामल किया गया और गनित की कक्षाओं में भी यहुदियों को एक खास सभी गड़ने की यहांपर कोशिश की जाती थी यानि गनित की कक्षाओं में भी यहुदियों की एक खास सभी गड़ने की कोशिश की जाती थी बच्चों को सिखाया गया कि बेवफादार, वे अज्ञान यहांपर बच्चों को सिखाया गया कि वो अमिसा वफादार है, अज्याकारी रहें यहोदियों से नफरत और एटलर की वो उजा गरें खेल कूद की जरियेवी बच्चों में इंसा और एक्रावक्ता की भावना पैदा की जाती थी हिटलर का मानना था कि मुक्यवाजी का प्रेसिक्षन बच्चों को उलादी दिलवाला, ताकतवर और मरदाना यहां पर बनाता है बाकी बच्चों की हशिट टोली के बीच में यहुदी सिक्षक और यहुदी विद्यार्चियों को स्कूल से यहां पर निकला जा रहा है यह हम माचतर में देख सकते हैं कि यहोदी सिख्चकों को निकला जा रहा है और यहोदी जो बच्चे हैं उनको भी आपर निकला जा रहा है जर्मन वच्चों और युवाओं को राश्टिय समाजवाद की भावना से लेस करने की जिम्मेदारी युवा संख्चनों को सौपी गई 10 साल की उमर के बच्चों को यूग फोक में दाखिल करा दिया जाता था और 14 साल की उमर में सभी लड़कों को नाच्चियों के युवा संख्चन यानि हिटलर युद्ध की सदस्ता यांपर लेनी पड़ती थी और इस संख्चन में वे युद्ध की उपासना, एक्रामक्ता, इंसा, लोगतंत्र की निंदा, यहुदियों, कॉम्मुनिस्ट और जिप्सियों वे अन एवांचितों से ग्रहना का सबक वो सीखते थे गहन, विचार, धारात्मक और सारिरिक प्रिसिक्षन के बाद लगबक 18 साल की उमर में वे लेबर सर्विसेज, यानि की स्रम सेवा में वो सामल हो जाते थे इसके बाद उन्हें सेना में काम करना पड़ता था और किसी नाची संग्ठन की सदस्ता यहां पर लेनी पड़ दी थी यहां पर हम बात करें यूंग फोग क्या है, 14 साल से कम उमर वाले बच्चों के लिए नाची युवा जो संग्ठन था वो था यूंग फोग यूंग फोग में यह दाखिला करा दिया जाता था 14 साल से कम उमर के बच्चों का और यहां पर 6 से 10 साल तक की उमर के सभी लड़कों को नाची विचार दरा का सुरुवा थी प्रिसिक्षन दिया जाता था प्रिसिक्षन पूरा होने पर उन्हें हिटलर के प। प्रति निष्टा की है सपट लेनी पड़ती थी कि हमारे फ्यू हर का प्रतिनेत करने वाले इस रखती द्वश की inपस्तिति में वह सपत लेता हूं कि मेरी सारी उड़ जा, मेरी सारी सकती हमारे देश के रख्षक एडॉल्फ एटलर को समर्पित है और मैं उसके लिए अपना जीवन देने को इच्छो कोड तयार हूँ इस वर मेरी मदद करें और यहाँ पर हम देख सकते हैं मौत के कार खाने में आते हुए यहोदी बच्चे जिनने गैस से मार दिया यहाँ पर जाएगा तो गैस चेमबर से यहाँ पर यहोदी बच्चे को मार दिया जाता था नेस्ट हम देखें याँ पर जर्मल लेवर फ्रेंट के प्रमुक रावर्ट लेने याँ पर कहा था कि हम तवी से काम सुरू कर देते हैं जब बच्चा तीन साल का होता है जैसे ही वैं जरासा भी सोचने लगता है उसे लेराने के लिए एक छोटा सा जंडा थमा दिया जाता है इसके बाद स्कूल, हिटलर यूद, सेनिक सेवा का नम्मर आता है लेकिन यह सब कुछ पूरा हो जाने के बाद भी हम किसी को छोड़ते नहीं है लेबर फ्रंट उन्हें अपनी ग्रप्त में ले लेता है चाए उसे अच्छा लगे या बुरा कबर तक उनका पीछा यहां पर नहीं छोड़ता तो यहां पर हम बासित बाद जो बांचित बच्चे हैं जिनकी संक्या इटलर वड़ाना चाता है वो यह है और कबजे वाले यूरोप से अजिकरत पॉलेंड में वसाने के लिए बेजा जा रहा एक सिसु अपनी मा के साथ यहां पर दिखाया गया है तो नाच्छी यूथ लिग का जो गठन है वो कब हुआ था 1922 में हुआ था चार साल बाद उसे हिटलर यूथ का नाम यहां पर दिया गया 1933 तक आते आते इस संक्ठन में 12.5 लाग से ज़्यदा बच्चे थे और युवा आंदोलन को नाच्छी बाद के तहत एकजुट करने के लिए बाकी सभी युवा संक्ठनों को पहले भंग कर दिया गया बताया जाता था कि औरत बुनियादी तोर पर मर्दों से बिन होती है और उन्हें समझाया जाता था कि औरत मर्द के लिए समान आधिकारों का संगर्स गलत है यह समाज को निष्ट कर देगा और इसी हादार पर लड़कों को अक्रामक मर्दाना और पत्थर दिल होना सिखाय जाता था जबगी लड़कियों को यह कहा जाता था कि उनका फर्ज एक अच्छी मावर्ना है सुद आरियरक्त वाले बच्चों को जन्म देना है और उनका पालन कोशन करना है नसल की सुदिता बनाए रखने और यहुदियों से दूर रहने और गड़ समवागने और बच्चों को नाथसी मुल मनताओं को शिक्षा देने का दायत उने भी सौपा गया आरिया संस्कति और नसल की द्वजवाग वही कही गई थी आपर एस टम बदवाग करें नियूरंबर्ग पार्टी रेली में औरतों को सम्मुदित करते हुए यहाँ पर 5 सितमबर 1934 को इटलर ने कहा था कि हम इस बात को अच्छा नहीं मानते हैं कि औरत मर्द की दुनिया में उनके मुखे दायरे में दखल दे हमारी नजर में यह कुदरती बात है कि दोनों दुनिया एक दूसरे से अलग है दोनों की दुनिया है वो एक दूसरे से अलग है जिस तरह मर्द अपने सास के रूप में युद्ध के मोड़्चे पर अपना सरवस नुशावर कर देता है उसी तरह औरत अपने अनंत, आत्म बलीदान, अनंत पीड़ा और दर्द के रूप में अपना योगदान देती है हर बच्चा जो औरत संसार में लाती है वह उसके लिए एक युद्ध ही है और अपने समाज को जिन्दा रखने के लिए औरत जोड़ा छिड़ा गया ये युद्ध है 1933 में हिटलर ने कहा था कि मेरे राज़ की सबसे मेच्पूर नागरिक मा है लेकिन नाथ्शी जर्मनी में सारी माताओं के साथ ही एक जैसा बरताव यहाँ पर नहीं होता था जो औरते नसली तोर पर एवांशित बच्चों को जन्म देती थी उन्हें यहाँ पर दंडित किया ज़्यादा था जबकि नसली तोर पर बांशित दिखने वाले बच्चों को जन्म देने वाली माताओं को यहाँ पर नाम दिये जाते थे और ऐसी माताओं को अस्पताल में विशिस विदाई दी जाती थी दुकाना में उन्हें ज़्यादा शूट मिलती थी थियाटर और इलगडी के टिकट होने सच्टे में मिलते थे फिटलर ने खूब सारे बच्चों को जन्म देने वाली माताओं को या माताओं के लिए वैसे ही तमगे देने का इंदिजांग किया जिस तरह के तमगे सिपाईयों को यहाँ पर दिये जाते थे चार बच्चे पैदा करने वाली मा को सोने का तमका यहां पर दिया जया था बहुत सारी औरतों को गंजा करके मुँपर कालिक पोथ करके उनके गले में तक्ती लटका करके पूरे सहर में गुमया जाता था और उनके गले में तक्ती लटकी पर लिखा था कि मैंने राइच के सम्मान को मजिन किया है और इस अपरादिक क्रत्य के लिए बहुत सारी ओरतों को नेकेवल जेल की सजा हुई है बलकि उनसे तमाम नारिक सम्मान और उनके पती और परिवार भी यहां पर छिन लिया गए है उसके बाद में नियुरेंबर्ग पार्टी रिली आठ सितंबर 1934 को ही इटलर ने यह का यह भी कहा था कि और आतें किसी समुदाय के संटक्षन में सबसे इस्तिर तत्व है उसे इस बात की सबसे अच्छी तरह पता है कि अपनी नसल को खत्म होने से बचाने के लिए क्या-क्या चीजे मेत्पून होती है क्योंकि उसी के बच्चे हैं जो इस सारी पीड़ा से सबसे पहले प्रिवावित होते हैं इसलिए हमने नसली समदाय चे शंगर्श में औरत को वहाई जग़े दी है जो प्राकरति और नियत्व के अनुसार है हला प्रिचार की कला की अगर हम बात करें हिट्लर की समुनमराज में किस तरीके से तलर होता है उसके बारे हम बात करें तो नाटसी सासन ने बासा और मीडिया का बड़ी होस्यारी से यहाँ पर इस्तिमाल किया है और उसका जवरड़स्तियां पर फायदा उठाया है उन्होंने अपने तोड़ तरीकों को यहाँ पर वियान करने के लिए जो सब्द इजाद किये थे वे ने केवल ब्रहमक वलकी दिल देलान ने देने वाले थे नाजियों ने अपने अधिक्रत दस्तावेज़ों में हत्या या मौत जैसे सब्दों का कभी इस्तेमाल नहीं किया है सामुए कत्याओं को विशेश विवार अंतिम समाधान या यहुदियों के संदर्म में यूथनेजिया यानि विकलांगों के लिए चैयान और सक्रमन मुक्ति वाजी सब्दों से ब्यक्त किया जाता था और एवीक्यूशन मतलों खाली कराना का अशय था लोगों को गयस चरंबरों में ले जाना और क्या आपको मालूम है कि गयस चंबरों का क्या चाजाता था उन्हें सक्रमन मुक्ति के छेत्रियां पर कहा जाता था गैस चेंबा रिश्नानगर जैसे दिखाई देते थे और उसमें नकली फबारे भी लगे होते थे सासन के लिए समर्थन असल करने और नाची विश्विद्रश्टी कौन को फैलाने के लिए मीडिया को बहुत सो समझ कर इस्तेमाल किया गया नाची विचारों को फैलाने के लिए तस्वीर, फिल्मों, रेडियो, पोस्टर, आकर सकत, नारों और इस तहरी पड़्चों का खूब सारा लिया गया पोस्टरों में जर्मनों के दुस्मनों की रटी रटाई च्षबियां दिखा जाती थी जया जाता उन्हें उप्मानित किया ज़ता था, समाज वादियों, अधार वादियों को कमज़र और पत्वर्यस्तव के रूप में प्रेसित किया ज़ता था wetषड फिल्मों, यहूदियों के बड़लाने पर, जोड़ दिया जआता था, इयास्स, ना पेश किया जाता था उन्हें डाड़ी बढ़ाएं और काफ्तान यानि चोंगा पैने दिखाया जाता था जबकि बास्तम में जर्मन यहुदी और बाकी जर्मनियों के बीच में कोई फरक करना असंबब था तो कि दोनों समदा एक दूसे से काफी गुले मिले थी उन्हें केचुआ चुहा कीड़ा जैसे सब्दों से सम्मुद किया था उनकी चाल डाल की तुन्हा कोतरने वाली संदरी जीवों से की जाती थी और नाचिवाद ने लोगों के दिलों दिमाग पर गहरा असर डाला है उन इस समाज को अपनी तरह बाकर सिद्क करने के लिए उन्होंने लोगों को इस बात का एसास कराया है कि उनकी समझ्चाओं की सिर्फ नाच्सी ही हल कर सकते हैं उसके बाद में यहुदियों पर हमला करता हुआ एक नाच्सी पोश्टर यहां पर दिखाया गया है और पैसा ही यहुदी का भगवान है पैसे के लिए यह ब्यानक अपराद करता है इसा यहां पर दिखा गया है और वह तक चैन से नहीं विटता जब सिर्फ रिटलर के हो क्यों इस तरीके से यहां पर बताया गया है कि आज जर्मन किसान दो भ्यानक पार्टों के बीच में पिश रहा था एक खत्रा अमेरिकी अर्थविष्टा यानि बड़े पूजिवाद का था दूसरा खत्रा था वाल्से विजमी की मार्क्सवादी अर्थ बजा चकता है 1932 में चपी एक नाथसी पर्चे से लिया गया है और 20 के दसक्का नाथसी पार्टी का पोस्टर दिखाया गया इसमें एटलर को अग्रिम बोर्चे पर युद्रत सिपाई बता करके उसे बोड़ देने का आवान यहां पर किया है तो इसको एटलर को यहां पर युद्रत करा का दिखाया गया है युद्रत सिपाई बताया गया है अगर हम तिथियों की बात करें तो पहला विश्यूदी जो हुआता है यहां पर युद्धि समाप्त हो जाता है और 9 नमेंबर 1918 को बाइमर कंटराज की स्थापना गयलान होता है 28 जुन 1919 को बरसाई की स सेंदी होती है 30 जनवरी 1933 को रिटलर जर्मन का चांसलर बनता है 30 जनवरी 1933 को पॉलेंड में घुषना और दूसरी विश्यूद की सुरूबात होती है 22 जुन 1941 को जर्मन से नाय स्वावियत संग में घुषती है 23 जुन 1941 को यहुदियों का कतलयाम शरू किया आता है 8 जब दूसरी जर्मन से नाजवरी 1945 को सोवियत फोजे और श्विट्स को मुक्त कराती है और 8 मई 1945 को यूरोप में मिश्ट राष्ट जो जो मित्र राष्ट हैं उनकी विज़ा होती है आम जनता और मानफ्ता के खिलाब अपराद के अगर हम बात करें आम जनता और मानफ्त अडंबर बहुत सारे लोग नाजसी सब्द अडंबर और धुवाधार प्रिचार का सिकार हो गए थे बेद दुनिया को नाजसी नजरों से देखने लगे और अपनी भावनाओं को नाजसी सब्दावली में व्यक्त करने लगे किसी यहुदी से आमना सामना हो जाने पर उन नहीं नेके वल यहुदियों के घरों के बार निशान लगा दिये बलकि जिस जिन पड़ोशियों पर सक्था उनके बारे में पुलिस को सुजित कर दिया उन्हें पक्का विश्वास था कि नाजसी वाधी देश को तरके के राच्टे पर ले जाएगा और यही वविस्ता सताय गए लोगों के प्रती हमदर दी का अबाब केबल दसत की वज़े से था लौरेंस रीज करेंआ था कहना घलत है कि लौरेंस रीज ने अपने ब्रत्चित्र दी नाची दी वर्निंग फ्रॉम मिस्टी के लिए तरह तरह के लोगों से बाचित की थी इसी सिल्स्लेमनों ने एरना क्रॉतसा से भी बात की थी जो 1930 के दसक में किसोरी थी और वै आप दादी बन चुके थी एरना ने रिश से कहा है कि 30 के दसक में एक उम्मीद सी दिखाई देती थी बै बेरुजगारों के लिए नहीं बलकि हर किसी के लिए उम्मीद का दोड़ था क्योंकि हम सभी दवा कुछला मैसुश करते थे अपने अनभव के आदार पर मैं कह सकती हूँ कि उन दिनों तनखाएं बड़ी थी जर्मनी को मानो अपना उद्दिस दुवारा मिल गया था कम से कम मुझे तो यह लगता था और यह अच्छा दोड़ था मुझे अच्छा लगता था लेकिन जर्मनी का हर व्यक्ति नाची नहीं था बहुत सारे लोगों ने पुलिस दमन और मौत के असंका के बावजूद नाची वाद का जमकर व्रोध किया है लेकिन जर्मन आवादी का एक बहुत बड़ा इस्सा है इस पूरे घटना करम का एक मूग दर्सक और उदासी साक्षी बना हुआ था लोग को ये ब्रोधी कदम उठाने अपना मतविज व्यक्त करने नाची वाद का ब्रोध करने से ड़ते थे वे अपनी दिल की बात कहने की वज़ा है आँखे फेर करके चल देना ज़्यादा बेतर समानते थे पादरी नीमियों लगने नाचीयों का लगातार ब्रोध किया है उन्होंने पाया है कि नाची समराजी में लोगों पर जिस तरह के निर्मम और संक्ठित जुल्म किये जा रहे हैं उनका जर्मनी की आम जनता ब्रोध नहीं कर सकती जनता एक अजीब सी खामोशी में डूबी हुई है और गोश्तापों की दैसतना कारिय सेली और कुक रत्तों पर निसाना साथते हुए इस खामोशी के वारों में उन्होंने बड़े मर्म इस पर सी डंक से लिखा है कि पहले वे कॉमुनिस्टों को डूणते आए हैं मैं कॉमुनिस्ट नहीं था इसलिए मैंने कुछ नहीं कहा फिर वे सोशल डेमोक्रेट्स को डूणते आए तो मैं सोशल डेमोक्रेट्स नहीं था इसलिए चुप रहा और उसके बाद वे ट्रेड यूनिन वलों को डूणते आए पर मैं ट्रेड यूनिन नहीं था और फिर वे यहुदियों को डूणते आए लेकिन मैं यहूदी नहीं था इसलिए मैंने कुछ नहीं किया और फिर अंतता है जब मैं मेरे लिए आए तब वहाँ कोई नहीं बचा था जो मेरे साथ यहां पर खड़ा हो सके तो यहां पर हम बात करें नाजसी जर्मनी में यहूदी क्या मैसुस करते थे यह एक बिलकुल अलग कहानी थी सारलट वेराट ने अपनी डारी में लोगों के सपनो को चोरी छिपे दर्ज किया था और बाद में उन्होंने इस डारी की बुष्टक के रूप में प्रकास्ट किया है पढ़ने वाले को जर्जोर कर रहे दरखने ले वाली इस पुष्टक का नाम है Third Reich of Dreams सालट ने इस किताब में बता है कि एक समय के बाद किस तरह खुद यहूदी भी अपने बारे में नाचियों के दौरा खेलाई जा रही रूड़ी छबियों पर यकीन करने लगे अपने सपनों में भी उन्हें भी अपनी नाख आगे से मुड़ी हुई बाल वे आँखे काली य बहुत सारे यहूदी गैस चमबर में पहुजने से पहले ही यहां पर दम तोड़ देते थे उसके बाद में जैसे यहां पर वार्षा गेंटों की निवाजियों ने दस्तावे जिकटा किया और उन्हें दूद के तीनों में रख दिया और जब यह तैय दिखाई देने लग कि अगर सबकुष तवा हो जाएबा तो उन्हें सो देतालश में तीनों जो करनिश्टर में अपनी काल योटियों के तेकाने में दवा दिया और यह करश्टर 1950 ने लोगों क Ε Slot लगे है महाद भजनिघ कबारे में हालो कास्ट के ओ states तो नाथसी तोड़ तरीकों की जानकारी नाथसी सासन के आखरी सालों में रिस रिस कर जर्मनी से बहार जाने लगी लेकिन वहां कितना वीशन रखपात और बरवर दमन हुआ था इसका असली अंदजा तो दुनिया को यूति खत्म होने और जर्मनी के हाड़ जाने के बाद ह लग पाया है जर्मन समाज तो मलवे में दवे एक पराजित राश्ट की रूप में अपनी दुर्दसा से दुखी ही था लेकिन यहूदी भी चाहते थे कि दुनिया उन वीशन अत्ताचारों पीडाओं को याद रखे जो उन्होंने नाथसी कतले आम में जेली थी इनी कतले आमों को महादवनस्वी यहाँ पर कहा गया जब दमन चकर अपने सिकर पर था तो उन्ही दिनों एक यहूदी टोले में रहने वाले एक आदमी ने अपने साथी से कहा था कि वह यूदी के बाद सिर्फ आदा गंटा और जीना चाहता है सायद वह दुनिया को यह बता कर जा चाहता है कि नात्सी जर्मन में क्या-क्या हो रहा था और जो कुछ हुआ उसकी गवाई देने और जो भी दस्ताविज हाथ है उन्हें बचाए रखने के लिए एक अदम चाहे खेटों और केपों में नागरिये या नार्किये जीवन भोगने वाले बहुत सारे या भोगने वाले बहुत गहरी तोर पर देखे जा सकती है उनमें बहुत ने डायरिया लखी नोटबुक लखी दस्ताविज के संग्रा बनाएं लेकिन इसके विप्रीद जब यह दिखाई देने लगा कि अब यूद्ध में नाच्शियों की पराजया तैय है तो नाच्शी ने तरत मे मौझूद तमाम सबुतों को नेश्ट करने के लिए अपने करमचारियों को पेटरॉल बाटना यहां पर सुरू कर दिया तो डेनमार्क में अपने यहूदियों को चोरी छुपे जर्मनी से निकाल लिया और इसकाम के लिए इस्तिमाल की गई नोकाओं में से एक यहां पर साज दिखाया था प्रतिरोद किया था उन लोगों के लिए भी हैं यह सारी बाते हैं सर्मनाग यादगार हैं जिनोंने यह जुल्म इठाय और जिनके लिए चेताबनी की आवाजे हैं जो खामोची से यह सब यहां पर देखते भी रहे हैं उसके बाद में गांधी जी ने इटलर को एक पतर लिखाया उसमें क्या लिखायाओ उसके वारे excited गांधी जीन ने ऑपतर लिखाता है बैर्या में और नोकि मैंगे मैंने मैंसुस किया है कि मेरा आपको पथर लिखना दृशता होगी लेकिन मुझे कुछ ऐसा लगता है कि इस मामले में मुझे इसाब किताब करना नहीं चलना चाहिए मुझे आपसे अपील करनी चाहिए चाहिए बैजिस लाय को यह बाoup विल्कुल इसपश्ट है कि आप संसार में आज हिटलर को पत्र हूँ उसमें बताया गया है कि यह बाद बिल्कुल इसपश्ट है कि आज संसार में आप येग एक ऐसे व्यक्ति हैं जो यूत्य को रोक सकते हैं जो मानव जाती को बरवर अवस्ता में पहुंचा सकता है क्या आपको किसी उद्धिस के लिए इतना बड़ा मुले चुकाना चाहिए फिर चाहिए वे उद्धिस आपकी दृष्टी में कितना भी मान क्यों ना हो क्या आप एक ऐसे वेक्ति की अपील पर ध्यान देंगे जिसने सोच समझ कर कि यूति के तरीके का त्याग कर देया है और इसमें से काफी सपलता भी मिली है जो भी हो मैं यह मान लेता हूँ कि यदि मैंने आपको पत्र लिखकर कोई भूर की है तो इसके लिए आप मुझे छमा कर देंगे मैं हूँ आपका सच्चा मित्र मोहंदास करम चंद गांदी इस तरीके सी करम मात्मा गांदी ने ये पत्र लिखा है पिटलर को गांदी जी का पत्र जो मिला है पिटलर को गांदी जी का पत्र है दूसरा लिखा है हमें आइंसा की रूप में एक ऐसी सक्ति प्राप्त हो गई है जिसे यदि संक्ठित कर लिया जाए तो वे संसार वर की सभी प्रवलतम इंसात्मक सक्तियों की गड़ चोड का मुकाबला कर सकती है जैसा कि मैंने काया कि आइंसात्मक तरीके में प्राज्य नाम की कोई चीज है ही नहीं यह तरीका तो बिना मारे और चोड पहुँचाए करने और मरने का तरीका है इसका इस्तेमाल करने में दन की लगवक कोई जरुत नहीं है और उस बिनास सास्त्र की भी नहीं है जो आपने पूर्टा की तरह मिंदूबर पहुंचा दिया है मुझे यह देखकर आशरिया होता है कि आप यह भी नहीं देख पाते हैं कि विनासकारी अंतरों पर किसी का एक अधिकार नहीं है अगर विटिस लोग नहीं तो कोई और देश निश्चे ही आपके तरीके से ज़्यादा वेड़तर तरीका एज़ाद कर लेगा और आपके ही तरीके से आपको नीचा दिखाएगा आप अपने देशवासियों के लिए कोई ऐसी विरासत नहीं छोड़ रहे हैं जिस पर उन्हें गर्व होगा वे एक क्रूर कर्म की चर्चा करने में गर्व का मैसुश नहीं करेंगे फिर बले ही यह क्रत कितना ही निपुन्ता पूर्वक नियोजित क्यों ना किया गया हो आता है मैं मैंनत्ता के नाम पर आपसे युद्ध रोग लेने की अपील करता हूं हर्दय से आपका मित्र मोहंदास करंचंद गांदी इस तरीके के पत्र हैं यहाँ पर हिटलर को मात्मा गांदी के द्वारा लखे गए थे